हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Vivo Y02T Android mobile phone में आप जो है password lock remove कैसे कर सकते हैं अपने mobile phone से और यह password lock remove करने के बाद यह setting कैसे काम करेगी आपके phone की आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो का हम स्टार्ट कर ले थे हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page को open कर लिजे अपने mobile phone में setting page में आपको नीचे यह option मिल जागा security का security पर select करना है अब इसके अगले page में आपको नीचे यह option मिलेगा screen lock screen lock पर select करना है अब यह आपका अगला page यहाँ पर आ जाएगा यह जो भी password lock आपने लगा रखा है उसे आपको यहाँ पर enter कर देना है और नीचे right click करना है तो आपका next page यह open होगा तो आपका यहाँ पर screen lock के नीचे known लिखा हुआ जाएगा तो इस तरीके से आपका password lock remove हो जाएगा आपके mobile phone से अभी password lock remove होने के बाद आपके phone की setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूं देखे दोस्तों जब भी आप अपने mobile phone की screen को off करेंगे इस तरीके से फिर बाद screen को on करेंगे तो आपने mobile phone में जो last page आखरी page जो छोड़ा होगा आपको डारेक्ट सामने open हो जाएगा आपको इस बीच में कोई भी password lock आपके phone पे लगावा दिखाई नहीं देगा ठीक है तो इस setting जो नहीं से काम करेगी आपके phone की password lock remove होने के बाद अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting पेज फिर से open करना है setting पेज में सबसे ओपर यह search icon को option select करना है यहाँ पर आपको search बार में screen lock आपको type करना है तो आपको नीचे यह option शो हो जाएगा screen lock का यहाँ पर आपको एक ब option select करना है जिसके नीचे setting security लिखाओगा इससे क्या होगा आपका phone आपको directly setting में लेकर आजागा और इसे highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में